विश्वरूप क्योंकि असुरों को भी जानता है कि वहां पर शुक्राचार्य ने इनको क्या दिया होगा। तो विश्वरूप ने कहा, हालांकि शुक्राचार्य ने तो उनको तो रक्षा कर दी है असुरों की, लेकिन मैं भी तुम्हें एक कवच देता हूं, यह है वैष्णवी विद्या, और इसके प्रभाव से तुम इंद्र को पराजित कर लोगे। और ये कवच है नारायण कवच। दो कवच, एक है आदित्य हृदय स्तोत्र ये, और दूसरा ये नारायण कवच। ये इतने पावरफुल कवच हैं, मानो तो कवच तो बहुत है, नरसिंह कवच भी होता है, हर कवच में अपनी पावरफुल पावर होता है। कवच क्या होता है? कवच यानी शील्ड। जब लोग आप लोग देखते हैं ना, जैसे लड़ाई करने के लिए राजा के सब सैनिक लोग जाते हैं, वो कवच पहनते हैं। तो कवच इज शील्ड, जो आपको प्रोटेक्ट करे। अभी तलवार चले लेकिन वो कवच पे लगेगा, आपको नहीं लगेगा। आग फेंक रहे हैं, कवच को लगेगा, आपको नहीं लगेगा। तो कवच वो शील्ड, कि ऐसा एक जो चीज जो आपको हर जगह से प्रोटेक्ट करे। तो दो आदित्य हृदय स्तोत्र ये अगस्त्य मुनि ने दिया था। देखो कनेक्शन है, ठीक है ना। ललिता देवी के अगस्त्य मुनि ने रामचंद्र जी को दिया था, वैष्णव जी को। <laughs> तो आदित्य हृदय स्तोत्र दिया था, वो भी कवच इतना ही कि ये कवच देने के बाद उन्होंने फिर जाकर के रावण का वध किया था कि ये कवच तुम्हें प्रोटेक्ट करे राम। तो आदित्य हृदय स्तोत्र ये कोई तीन बार पढ़े, और उसके साथ साथ नारायण कवच कोई तीन बार पढ़े, ये दो कवच इतने पावरफुल हैं कि इससे आपके जो शत्रु हैं, सर्व शत्रु विनाशनम ये कवच है। भूत प्रेत पिशाच तंत्र बाधा, उन दोनों से रक्षा करने वाले ये आदित्य हृदय स्तोत्र और नारायण कवच। ग्रह, ग्रह बाधा, बहुत लोगों को तकलीफ है ना ग्रहों से, मंगल चल रही है तो शनि चल रहा है तो ये चल रहा है तो वो चल रहा है। ग्रह बाधा से अगर आपको मुक्ति पानी है, आदित्य हृदय स्तोत्र और नारायण कवच, ये दोनों तीन तीन बार पढ़ना चाहिए। तो नारायण कवच कहाँ आता है? नारायण कवच श्रीमद् bhagwat mahapuran में आता है। नारायण कवच का उपदेश परीक्षित जी ने पूछा, आप मुझे बताइए। सुखदेव जी बता रहे हैं। विश्वरूप ने कहा, देवराज इंद्र भय का अवस-, अवस-, भय का अवसर उपस्थित होने पर नारायण कवच धारण करके अपने शरीर की रक्षा करनी करनी चाहिए। उसकी विधि यह है, उन्होंने विधि बताई कि अष्टाक्षर मंत्र या द्वादशाक्षर मंत्र, ओम नमो नारायण या ओम नमो भगवते वासुदेवाय, इन नामों से पहले आप लोगों को अंग न्यास करना चाहिए। आप लोग जो साधना मेरे साथ सीख रहे हैं, आपको कर न्यास, षडंग न्यास पता होगी, है ना। तो यही मैं, मैंने आपको सिखाया है। मंत्र लेना है, एक दो तीन चार पाँच छः, ये हो गया कर न्यास, एक दो तीन चार पाँच छः। जिन्होंने साधना सीखी है वो जानते होंगे। तो इन नामों से षडंग न्यास और कर न्यास करना है पहले, और फिर भगवान का ध्यान करना होता है। ठीक, ये बात उन्होंने यहाँ पर सिखाई। और सिखाने के बाद ध्यान में क्या करना है कि समग्र ऐश्वर्य, धर्म, यश, लक्ष्मी, ज्ञान और वैराग्य से परिपूर्ण इष्टदेव भगवान हमारे साथ हैं और हम उनके साथ हैं, ऐसा ध्यान करना चाहिए। और उसके बाद फिर इस नारायण कवच का पाठ करना चाहिए। पाठ लंबा चौड़ा है, मैं केवल अर्थ पढ़ रही हूँ। आप लोग, आप लोगों के पास ये पुराण होगा तो आप लोग प्लीज अध्याय खोलना। षष्ठम स्कंध, सिक्स्थ स्कंध पढ़ रहे हैं इस समय, अध्याय नंबर आठ, उसमें पूरा नारायण कवच संस्कृत में दिया गया है। मैं केवल हिंदी में पढ़ करके उसके भाव को दे रही हूँ। कुछ कुछ लोगों को ले लूंगी, लेकिन ज्यादातर भाव पढ़ूंगी। ओम हरिर्विद्य ध्यानमं सौररक्षां न्यस्तांघ्रि पद्म पद्मेन्द्र पृष्ठे दरारि दरारि चर्मासिदेषु चाप पाशान्दधानो अष्टगुणो अष्टबाहु जलेषु मां रक्षतु मत्स्यमूर्ति यार यार्दो गणेभ्यो वरुणस्य पाशात् स्थलेषु माया वटुमा मनोव्यात् त्रिविक्रमः केवतु विश्वरूप। कह रहे हैं कि इसके जो भाव है कि भगवान श्री हरि गरुड़ जी के पीठ पर अपने चरण कमल रखे हुए हैं। तो भगवान ने अपने एक चरण को गरुड़ जी के ऊपर रखा हुआ है, पीताम्बरी पहने हुए, पीताम्बरी लहरा रही है, और उनके उनके आसपास अणिमा आदि जो आठ आठ सिद्धियां हैं वो उनकी सेवा कर रही हैं। उनके हाथ में शंख, चक्र, ढाल, तलवार, गदा, बाण, धनुष और पाश फंदा है, और वे ही ओंकार स्वरूप प्रभु सब ओर से मेरी रक्षा करें। जल के अंदर मत्स्य रूप में आकर के मेरी रक्षा करें, और माया से ब्रह्मचारी का रूप धारण करने वाले वाम भगवान स्थल पर मेरी रक्षा करें। आकाश में विश्वरूप श्री त्रिविक्रम भगवान मेरी रक्षा करें, रक्षा करें, जिनके घोर अट्टहास से सभी दिशाएं गूंज उठी थी और गर्भवती दैत्य पत्नियों के गर्भ गिर गए थे, ऐसे भगवान नरसिंह मेरी जंगल में, रणभूमि में और जो कोई भी विकट स्थिति है वहां पर रक्षा करें। अपनी दाढ़ों पर पृथ्वी को धारण करने वाले यज्ञमूर्ति वराह भगवान मार्ग में मेरी रक्षा करें। परशुराम जी पर्वतों के शिखरों पर और लक्ष्मण जी के साथ भरत के बड़े भाई भगवान रामचंद्र प्रवास के समय मेरी रक्षा करें। भगवान नारायण मारण, मोहन, उच्चाटन, स्तंभन, विद्वेषण इत्यादि जो तांत्रिक प्रयोग हुए गए हैं, उनसे, इन भयानक अभिचारों से मेरी सब प्रकार से रक्षा करें। ऋषि श्रेष्ठ नर गर्व से योगेश्वर भगवान दत्तात्रेय योग के विघ्नों से और त्रिगुणाधिपति भगवान कपिल कर्म बंधनों से मेरी रक्षा करें। परम ऋषि सनत कुमार कामदेव से मेरी रक्षा करें। हयग्रीव भगवान मार्ग में चलते समय देव मूर्तियों के नमस्कार आदि न करने के अपराध से। तो ये इसमें कहा गया कि द्वय शीर्षा माम पति देव हेलनाथ। हेलनाथ होता है कि हम मार्ग में चल रहे हैं, मंदिर है, हम नमस्कार नहीं करते, भूल जाते, आश्रम देखे, गुरु दिखे, नमस्कार नहीं करते, तो ये भी एक अपराध बनता है। ऐसे बत्तीस प्रकार के अपराध हैं। तो उसमें कह रहे हैं अगर हमसे ऐसे कोई भी अपराध हो गए हो तो हमारी रक्षा करें और उससे हमको मुक्त करें उन अपराधों से जो जाने अनजाने में हमसे हो रहे हैं। देवर्षि नारद सेवा के अपराधों से, जब हम भगवान की सेवा कर रहे हैं, गुरु जनों की सेवा करते हैं, तो हमसे गलतियां हो जाती हैं, तो देवर्षि नारद से विनती है कि आप हमारी उन सेवा अपराधों से हमको मुक्त करें। भगवान कच्छप सभी प्रकार के नरकों से हमको नरक देखने न पड़े, इसलिए भगवान का कच्छप अवतार नरकों से हमको मुक्त करे। भगवान धन्वंतरी कुपथ्य से हमको मुक्त करें। जितेंद्रिय भगवान ऋषभदेव सुख दुख आदि भयदायक द्वंद्वों से, यज्ञ भगवान लोकापवाद से, बलराम जी मनुष्यकृत कष्टों से और श्री शेष जी क्रोधवश नामक सर्पों के गण से मेरी रक्षा करें। भगवान श्री कृष्ण द्वैपायन व्यास जी अज्ञान से तथा बुद्ध देव पाखंडियों से और प्रमाद से मेरी रक्षा करें। तो भगवान के जितने अवतार हैं, बुद्ध तक का नाम लिया इस नारायण कवच में, तो इस सारे के सारे मेरी रक्षा करें। धर्म रक्षा के लिए महान अवतार धारण करने वाले भगवान कल्कि पाप बहुल कलिका कलिकाल से, कलिकाल के जितने दोष हैं उससे मेरी रक्षा करें। प्रातःकाल भगवान के शव अपनी गदा लेकर के कुछ दिन चढ़ आने पर भगवान गोविंद अपने बांसुरी लेकर, दोपहर के पहले भगवान नारायण अपनी तीक्ष्ण शक्ति लेकर और दोपहर ने भगवान विष्णु चक्रराज सुदर्शन लेकर के मेरी रक्षा करें। तीसरे पहर में भगवान मधुसूदन अपना प्रचंड प्रचंड धनुष लेकर के मेरी रक्षा करें। सायंकाल में ब्रह्मा और त्रिमूर्तिधारी माधव मेरी रक्षा करें। सूर्यास्त के बाद ऋषिकेश अर्धरात्रि के पूर्व तथा अर्धरात्रि के समय अकेले भगवान पद्मनाभ मेरी रक्षा करें। रात्रि के पिछले प्रहर में श्री वत्सलांछन श्रीहरि उषा काल में खड़गधारी भगवान जनार्दन सूर्योदय से एवं पूर्व एवं पूर्व श्री दामोदर और संपूर्ण संध्याओं में कालमूर्ति भगवान विश्वेश्वर मेरी रक्षा करें। तो भगवान के जितने अवतार है अलग अलग नाना, उनके सबके नाम लिए गए। फिर सुदर्शन के को कहा गया कि सुदर्शन आप आपका आकार रथ के पहिए के जैसा है। आपके किनारे के किनारे का भाग प्रलय का, प्रलयकालीन अग्नि के समान अत्यंत तीव्र है। आप भगवान की प्रेरणा से सब और घूमते हैं और आप मेरी रक्षा कीजिए। अगर मेरी कोई शत्रु है, शत्रु नहीं शत्रु सेना है, तो मेरे सभी शत्रु सेना को आप जला दीजिए। आगे कहते हैं कौमुद की गदा, भगवान की गदा, अपन आप से छूटने वाली चिंगारियां, उनके स्पर्श, उनका जो स्पर्श होता है वो वज्र के समान असह्य है। आप भगवान अजित के प्रिय हैं, प्रिया हैं और मैं उनका सेवक हूं, इसलिए आप यक्ष, राक्षस, भूत, किन्नर, पिशाच, ग्रह इत्यादि को कुचल डालिए, कुचल डालिए। ये एकदम बगलामुखी का कवच जैसे है। कुचल डालिए, कुचल डालिए तथा मेरे शत्रुओं को चूर चूर कर दीजिए। शंख श्रेष्ठ, आप भगवान श्री कृष्ण के फूकने से भयंकर शब्द करके मेरे शत्रुओं का दिल दहला दीजिए एवं यातुधान, प्रमत्त, प्रेत, मातृका, पिशाच तथा ब्रह्म राक्षस आदि भयावने प्राणियों को वहां से झटपट भगा दीजिए। भगवान की प्यारी तलवार, आपकी धार बहुत तीक्ष्ण है। आप भगवान की प्रेरणा से मेरे शत्रुओं को छिन्न भिन्न कर दीजिए। त्वं तिग्मधारा शिवर शिवरारी सैन्य मिश प्रियक्तो मम छिंदी छिंदी चक्षुंसिम चर्मन चर्मन छत चंद्र छादय द्विषामगो नाम हर पाप पाप, पाप चक्षुनाम। यन्नो भयं ग्रहेभ्यो भूतकेतुभ्य नृभ्य एव च सरीसृपेभ्यो दंशुभ्यो भूतेभ्यो भूतेभ्य अभ्य एव वा सर्वाणि एतानि भगवान नाम रूपास्त्र कीर्तनात् प्रयांतु संशयं सद्यो ये न श्रेय प्रतीपिकाः। आप भगवान की प्रेरणा से मेरे शत्रुओं को छिन्न भिन्न कर दीजिए। भगवान की प्यारी ढाल, आप सैकड़ों चंद्राकार मंडल मंडल हैं। आप पाप दृष्टि पापात्मा शत्रुओं की आंख बंद कर दीजिए और उन्हें सदा के लिए अंधा बना दीजिए। सूर्य आदि ग्रह, धूम्रकेतु आदि केतु, दुष्ट मनुष्य, सर्पादि रेंगने वाले जंतु, दाढ़ों वाले हिंसक पशु, भू, भूत प्रेत तथा पापी प्राणियों से हमें जो जो भय हो और जो जो हमारे मंगल के विरोधी हो, वे सभी भगवान के नाम रूप तथा आयुधों का कीर्तन करने से तत्काल नष्ट हो जाती है। ये सबसे इंपॉर्टेंट श्लोक है इसके अंदर। इतना सारा कहा, इतने सारे भगवान के रूपों का नाम लिया, लेकिन बाद में कहते हैं ये सब कुछ किससे नष्ट हो जाते हैं? सर्वाणि एतानि भगवान नाम रूपास्त्र कीर्तनात्। केवल भगवान के नाम लेने से, भगवान के रूपों का स्मरण करने से, उनके कीर्तन करने मात्र से ये सब कुछ नष्ट नष्ट हो जाते हैं।
तो जो कोई हमारे मंगल का विरोधी है वो सब नष्ट हो जाते हैं। बृहद रथंतर आदि सामवेदी स्तोत्रों से जिनकी स्तुति की जाती है, वे वेद मूर्ति भगवान गरुड़ और विश्वक्सेन जी अपने नामोच्चारण के प्रभाव से हम सब प्रकार की विपत्तियों से वो बचाएं। श्री हरि के नाम, रूप, वाहन, आयुध और श्रेष्ठ पार्षद हमारी बुद्धि, इंद्रिय, मन और प्राणों की सब प्रकार से आपत्तियों से रक्षा करें। यथा हि भगवान एव वस्तुतः सद्यच सदसच्च यत् सत्येनानेन सर्वे यान्तु नाशमुपद्रवाः। सार में कहते हैं जितने भी कार्य अथवा कार्य कारण रूप जगत है वह तो वास्तव में भगवान ही है। इस सत्य के प्रभाव से हमारे सारे उपद्रव नष्ट हो जाएं। जो लोग ब्रह्म और आत्मा के की एकता का अनुभव कर चुके हैं, उनकी दृष्टि में भगवान का सर्वस्वरूप समस्त विकल्पों भेदों से रहित है। फिर भी वे अपनी माया शक्ति के द्वारा भूषण, आयुध और रूप नामक शक्तियों को धारण करते हैं और वही निश्चित सत्य है। और इस कारण सर्वज्ञ सर्वव्यापक भगवान श्री हरि सदा सर्वत्र सब स्वरूपों में हमारी रक्षा करें। भगवान नरसिंह हर तरफ से हमारी रक्षा करें। और ये नारायण कवच यहाँ पर समाप्त हुआ। तो विश्वरूप ने कहा, न इंद्र, ये नारायण कवच मैंने तुम्हें दे दिया है, अब जाकर के तुम इसकी वजह से तुम अब दैत्यों पर आक्रमण करो। और इस नारायण कवच को फिर उन्होंने उसका और भी प्रयोग बताया। कहते हैं कि इस कवच से तुम अपने को सुरक्षित कर लो, बस फिर तुम अनायास ही सब दैत्य युद्धपतियों को जीत लोगे। इस नारायण कवच को धारण करने वाला पुरुष जिसको भी अपने नेत्र से देख लेता है अथवा उसके पैर अथवा उस अथवा पैर से छू देता है, वो तत्काल समस्त भयों से मुक्त हो जाता है। जो इस वैष्णवी विद्या को धारण कर लेता है उसे राजा, डाकू, प्रेत, पिशाच आदि और बाघ आदि हिंसक जीवों से कभी किसी प्रकार का भय नहीं होता। तो लोगों को भूत, प्रेत, पिशाच इत्यादि की बाधा है, काला जादू हो गया है, ग्रह तुम्हारे फेवर में नहीं है, आप लोगों को भागवत से आज नारायण कवच मिल गया है, तो इसको नारायण कवच पढ़ना बहुत सरल है, माला जाप से ये ज्यादा आनंद आता है, तो पढ़ो इसको। और उन्होंने कहा, एक और कथा सुनाई, देवराज प्राचीन काल की बात है, एक कौशिक गोत्री ब्राह्मण ने इस विद्या को धारण करके योग धारणा से अपना शरीर मरुभूमि में त्याग दिया था। जहां उस ब्राह्मण का शरीर पड़ा था वहां पर उसके ऊपर से गंधर्वराज चित्ररथ अपनी स्त्रियों के साथ अपना विमान लेकर के जा रहे थे। लेकिन उस कौशिक ऋषि ने इतना नारायण कवच किया था, इतना नारायण कवच किया था कि जहां उसने अपना देह त्यागा था उसकी हड्डियां पड़ी थी, तो हड्डियां पड़ी थी तो ये चित्ररथ का विमान उसके ऊपर नहीं जा पा रहा था क्योंकि उस नारायण कवच का इतना पावर था। मैंने आप लोगों को पहले के भी एक लेक्चर में बताया था कि जटिया बाबा के गोस्वामी विजय कृष्ण गोस्वामी, उनके शिष्यों के साथ वो यमुना जी के किनारे साधना कर रहे थे तो वहां पर एक नाम जापक की हड्डियां मिली थी, जिस हड्डियों के अंदर से हरे कृष्ण महामंत्र सुनाई दे रहा था। बिल्कुल ऐसी बात है कि ऐसा नारायण कवच जपा था इस कौशिक ने कि उसकी हड्डियों में वो नारायण कवच था। तो विमान ऊपर से जा रहा है तो जा नहीं पाया क्योंकि वो हड्डियों से वो वाइब्रेशन निकल रही थी। तो ऐसा ये स्ट्रांग होता है, इतना पावरफुल है ये नारायण कवच। तो जब उन्हें वालखिल्य मुनियों ने बतलाया कि यह नारायण कवच धारण करने का प्रभाव है, तब उन्होंने उस ब्राह्मण की, ब्राह्मण देवता की हड्डियों को ले जाकर के फिर पूर्व वाहिनी सरस्वती नदी में प्रवाहित किया, फिर स्नान करके पुनः वो अपने लोक को गए। सुखदेव जी कहते हैं कि जो पुरुष इस नारायण कवच को समय पर सुनता है, आप लोगों ने सुन लिया है, और जो आदर पूर्वक इसे धारण करता है, धारण करना यानी रोज पढ़ना पढ़ना, ठीक है ना, और चाहिए तो ताबीज मिलती है ना, उसके अंदर इसको लिखवा करके रोल करके भी आप अंदर पहन सकते हो, इससे हवन भी कर सकते हो। तो नारायण कवच ऐसा है। इसके सामने सभी आदर से, ऐसे जो कोई करता है उसके सामने सभी प्राणी आदर से झुक जाते हैं और वह सब प्रकार के भयों से मुक्त हो जाता है। परीक्षित, शतक्रतु इंद्र आचार्य विश्वरूप जी से यह वैष्णवी विद्या प्राप्त करके रणभूमि में उन्होंने असुर को जीत लिया और त्रैलोक्य लक्ष्मी का उन्होंने उपभोग किया। तो इंद्र को लक्ष्मी कहाँ से मिली? वैष्णवी विद्या से। हम लोग जब बगलामुखी के जब पीताम्बरा का कवच करते, कवच करते हैं या उनकी खड्गमाला करते हैं तो उसमें बिल्कुल यही बातें हैं और उसमें भी लक्ष्मी प्राप्ति के ही मंत्र आते हैं। उसको भी वैष्णवी विद्या कहते हैं कि बगलामुखी वैष्णवी देवी है। शत्रु स्तंभन के लिए बगलामुखी की साधना अर्जुन को कराई गई थी, भगवान श्री कृष्ण ने कराया था, स्वयं साक्षात नारायण, ठीक है ना। और बगलामुखी नारद मुनि की देवी है, नारद मुनि ने दिया है बगलामुखी के मंत्रों को। तो अर्जुन को बगलामुखी की साधना, पांडवों को, नॉट ओनली अर्जुन, पांडवों को दतिया में, दतिया में गुफा है वहां पर, वहां पर ये साधना करवाई गई थी युद्ध करने के पहले। तो जो असुरों को जब हराना हो तो या तो नारायण कवच या तो माँ बगलामुखी।